हाई फ्रेंद्स माइसेल्फ डॉक्टर शाशी बोरीचा आपका मेरे चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आज मैं आपको एक स्प्लेइन करूंगे जिसका नाम है कैंकर सौर्स जिसे माउथ अलसर भी कहा जाता है मैं आपको बताऊंगी किसके स्म्टम क्या है इसके क्या है और साथी साथ कुछ होमियोपेथिक मेडिसिन जो आप इस कंडिशन के लिए यूज कर सकते हैं लेकर उसे पहले आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बैल आइकन उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो को नोटिफ में हो सकता है या फिर आपके अंदर चीक्स की तरफ भी हो सकते हैं यह दो कोई कौंटाजेस कंडिशन नहीं है मतलब यह फैलने वाली बीमारी नहीं है ऐसा नहीं है कि अगर आपको रहा था बारे लोगों को भी यह कंडिशन हो जाएगी कैंकर सौर्स बहुत सारे टाइप person को mouth के अंदर चाले होने लग जाते है जो white यह yellow color के हो सकते है center में और इसका red color का border हो सकता है इसमें person को tingling या फिर burning sensation आ सकता है और यह बार बार reappear होने लग जाते है जैसे एक बार अगर ठीक भी हो जाते है तो फिर दुबारा आपको हो सकते है कुछ दिन बाद minor canker source छोटे होते हैं साइज में और वो हील हो जाते हैं जिसमें आपको कोई scarring नहीं होती है लेकिन अगर किसी person को कोई major canker source हुआ है तो ulcers होते हैं बहुत जादा deep होते हैं वह इसके अलावा उन में pain भी बहुत जादा होता है इस type के ulcers को होने में काफी टाइम लगता है और कई बार ठीक होने के बाद यह कुछ स्कार छोड़ सकते हैं अगर किसी person को herpetiform canker source हुआ है तो इसके होने का रीजन है एक वाइरस जिसे हर्पिस simplex virus कहा जाता है तो इस वाइरस के contact में आने के बाद भी person को माउथ में ulcer हो सकता है अब मैं आपको इसका cause बता देती हूँ कि अखिर क्या reason है किसी person को mouth में ulcer होने का तो इसके कई सारे cause हो सकते हैं जैसे कि अगर आपको mouth में कोई injury हुई थी आपको अपने दातों के वज़े से ही कुछ कट गया था या फिर आपको कोई चोट लगी थी तो उसके बाद आपको skin में ulcer हो सकता है इसके अलावा अगर आपको कोई food sensitivity है कुछ खाने के बाद आपको allergy हो जाती या फिर कुछ खाने के बाद आपको burning होने लग जाती है जैसे कि चोकलेट खाने से या फिर coffee पीने से कई बार परसन को cheese या फिर कुछ spicy food के बाद भी sensitivity हो सकती है इसके अलावा अगर आपके खाने में vitamin b12 zinc या फिर folic acid की कमी है तब भी आपको ulcer form हो सकते है कई बार परसन को allergies के वज़े से भी होता है कुछ mouth में bacterial infection होते है जिसके वज़े से body react करती है तो उसके वज़े से भी आपको ulcer form हो सकते है कई बार person को peptic ulcers के वज़े से भी ulcer form हो सकता है mouth में emotional stress या फिर harmonal shift के वज़े से भी condition हो सकती है इसके अलावा चुछ pate की बिमारियों के दोज़े से भी परसन को ये condition होती है जैसे कि अगर किसी person को IBS हो चुका है या फिर किसी person को celiac disease है तो ऐसे लोगों को भी mouth में ulcer बार-बार हो सकता है इसके अलावा जिन लोगों की body की immunity weak है या फिर जिन लोगों को बहुत जल्दी कोई infection हो जाता है या फिर अगर कोई person को HIV हो चुका है तो ऐसे लोगों को भी mouth में ulcer बार-बार हो सकता है अब मैं आपको कुछ homeopathic medicine बता देती हूँ जो आप इस condition के लिए use कर सकते है तो medicine जैसे कि आप Mercosal 30 medicine आप Borax 30 medicine या फिर आप nitric acid 30 medicine का use कर सकते है ये सारी के सारी medicine आपको 4-4 drop आप दिन में दो बार डायेट अपने टंक्यों पर यूज करना होगा तो अगर आप किसी भी condition के लिए मुझसे करना चाहते है तो आप मुझे मेरे WhatsApp नमबर पर मैसेज कर सकते है मैं आपको reply करूंगी तो अगर आपको मेरे वीडियो useful और informative लगा हो तो आप प्लीज इसको like कर दीजिए और साथी साथ आप मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए और जो bell icon है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो को notification मिलता रहे तो आज के लिए बस इतना ही Thank you